तो यह देखे यहां पर सब परसाथ की दुगाने लगी ही बाहर आगे लिखाते हैं और में दर्वाजा आगे से हैं मेंगेट वह सामने आगे से हैं चलिए आंदर चल के मिलते हैं हलो दोस्तों कैसे अमीद है कि आप सब लोग अच्छे आज हम आ चुके लखनौ के हन्वान धाम आगे चल के वीडियो दिखाते हैं पूरा पूरा हन्वान धाम दिखाते हैं जो हमारे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना चलिए आगे चल के मिलते हैं यह दीखे कुछ नजारा इस तरीकी है देखिए देखिया है चलिए आगे चलते हैं और यह देखिए गड़े ची की मुड़ती है और यह देखिए सामने हन्वान जी का मंदिर है इसमें हन्वान जी जी पर निच्थी दिखिए पर इसमें राम लचमार सीता जी की अंदर मुट्टी रखिए एक तरफ पर संकर जी पारवती की मुड़ती है और आगे चलिए यह देखिया कुछ नजारे इस तरह है कितना मन्दिर बनाया गया है इतिनी बहत्रीन मुर्टिया बनाई गई है और देखिए यह देखे थोड़ा बायर का है यह दो सेर बनाए गया है और यह देखिए हनवान जी की छोटी छोटी कितनी सारी मुर्ति बनाए गए ओपर के नगर ओपर देखे कि तशी बेहतीरीन बनाए हचानुवान जी का मंदिर और चोटे-चोटे बहुत सारे मंदिर बना गए है और आगे चलते हैं भी यह दिखे छोटी-छोटी मुर्तिया बनाए गही हैं हनुआ जी की 125 मूर्तिया बनाई गई पूरे मंदिर में और ये सामने शीव जी पारबती का मंदिर है इस सामने उनके मूर्ति रखी हुई है और आगे चलते हैं इसके पीछे की तरह बहुत फूरत बनाया गया है जो अभी चल के आगे दिखाएंगे और ये देखिये हनवान जी की मूर्तिया और ये देखिये चा मंदिर है और आगे जलते हैं नीची की तरह बहुत खूरत बनाया गया है और ये देखिये अलग- हनवान जी की मुर्दिया बनाई गई है बहुत खुब्सूरत खुब्सूरत नीचे तक बनाई गई है जोकि नीचे बहुत खुब्सूरत बनाया गया है चलिए आगे चल के दिखाते हैं वीडियो में बने रही है पूरा अंतक देखिएगा बहुत खुब्सूरत जगह है यह यहां आएए आराम तो घूमियें बैकिये घंटे दुघंटे महुत मज़ा आने आला है यहाँ पर और यह देखिये कितिना खूबसूरत बनाया गया है मंदिर और सामने जूले भी लगे हैं और यह गार्डन है देखिये सामने गार्डन दिख रहा है और यह देखिये छटरी की तरीके बनाए गए कितनी सारी कितनी खूबसूरत लग रहे हैं這是 बीच बीच में पानी भरा हुआ है । बहुत सारे फूलों के फेनल लगाये गये हैं और यह देखिये से बनाए हैं यह सीड़िया है वो और यह देखें छोटे-छोटे मंदीर बहुत बनाए गया है और देखें कितना खुप्षूरा लग रहा है और आगे चलके दिखाते हैं अभी यह देखें मंदीर के पीछे का कुछ इस तरह नजा रहा है इस तरह दिखता है पीछे मंदीर का और उपर चलके अभी दिखाते हैं इसे दोनों साइट छोटे-छोटे मंदिर बनाए गया है राधारी स्री किस्मी जी के मंदिर है और यह पीछे का यह देखें और यह देखें पीछे कितिना खुप्षूरा दिख रहा है और देखें पीछे इसके गौमती नदी है देखें कितिना खुप्षूरा लग रहा है यहां पर आईए आराम गूमिये देखिए और देखें कितनी खुप्षूरा जगा है इस सांती की जगह यहां पर आईए देखें कितनी बहत्री जगह है और बढ़िया फोटूप चाहिए बढ़िया बीडियो बनाईए यहां पर बढ़िया बहुत खुप्षूरत होने आना है बीडियो देखें पीछे का कुछ मंदी रिष्टवा जिस्ता खुप्षूरत दि अईसा लगने राज कि यह मंदिर है और यह देखें मैट्रो का पुल है यहां से मैट्रो जाती है और यह देखें गोमती नदी है और देखें कितना खुप्षूरत लग रहा है यहां पर और यहां पर भी यह देखें जूले लगे हुई है आप जूला जूली है और आगे चलते हैं तो देखें कितना बहत्रीन बना कितना सुन्दर है हनुमान धाम लखनव का है लखनव का हनुमान धाम देखें मेरे पीछे कितना बहत्रीन बना हुआ है चलिए आगे और चलके दिखाते हैं और यह देखें छत्री किती बहत्रीन बनाई गई है बहुत खुर्सूरज बनाया गया है और देखे इतना प्यारा लूग दिख रहा है और यह देखे सामने गार्डन है बड़िया गार्डन वेट यह बोटिंग भी कर सकते देखे बोट चल रहा है बोटिंग के लिए आपको 300 रुपाय देना पड़ेगा पांच छे लोग बैठ सकते हैं और देखिए कितना पूप सूरद लग रहा है यहां तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा लाइक करना सेर करना कमेंट करना और चैनल सब्सक्राइब कर देना जो हमारे चैनल पर नए आगे लिए वीडियो फिर मिलते हैं तालील दाहिन तो लग वाइक लाइक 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 लग दूकर वान आप्छां आपтесь está आप्यों को जयो दो हमारे जखो वेच्छ RI